नमान रहीम, गुड मॉर्णिंग इस्टूडेंट्स, आज की लैब में हमें A-Stable Multivibrators को study करना है, जिसका corresponding circuit ये है Multivibrators हम लोग अलएडी थेवरी के अंदर study कर चुके हैं और A-Stable Multivibrator is one of the three types of the multivibrator A-Stable Multivibrator एक ऐसा multivibrator है जिसके अंदर कोई भी stable state नहीं होती, बलके ये continuously अपनी states को change करता रहता है after spending specific time in one of the states. Based on this theory, अब हम इसकी working को study करते हैं, आपको नजर आ रहा है कि एक operational amplifier connected है इसके अंदर जो supply voltages की values हैं, वो मैंने, यहाँ पर मैं mention कर देती हूँ, VCC plus 12 होगा और VSS जो होगा वो minus 12 plus 12 minus 12 volt की supply के अंदर हम इसको operate कर रहे हैं, capacitor लगावा है 104 picofarad का, ठीक है, resistor 100 kilo ohm का लगावा है यहाँ 10 kilo ohm, 10 kilo ohm की दो same resistor की values लगी ही है, अच्छा यह जो A stable multivibrator है, इसके output पर या तो logic, I mean, plus 12 बार होता है, या तो minus 12 बार होता है, जब कभी भी plus 12 आएगा, मैं कहूंगी, उसको represent करूंगी L plus से, और अगर output पर minus 12 आएगा, तो हम लोग उसको कहेंगे L minus से represent करेंगे Suppose करते हैं, इसकी working को अब हमें study करना शुरू करते हैं, सबसे पहरे हम लोग यह देखते हैं, कि यह जो output voltage है, इसके नतीजे में इस positive terminal के उपर क्या voltage आएगा, तो ज़र आप अंदाजा करें, कि OPM के अंदर हम already study कर चुके हैं, कि कोई भी input current नहीं होता, ठीक है, तो इसके से अगर मैं इस terminal का voltage निकालना चाहूं, तो मैं यह कह सकती हूं कि V0 में R2 और R1 series में इस लिए हैं, कि इस वाली branch में कोई करण नहीं है, तो यहां का voltage कैसे निकल सकता है, V0 into R1 divided by R1 plus R2, यही मैंने लिख दिया है यहां पर कि positive terminal का voltage का generalized formula क्या है, V0 into R1 divided by R1 plus R2, जिसमें कि में R1 और R2 का यह जो ratio बन रहा है, R1 upon R1 plus R2, for simplicity इसको बीटा से represent करती है, ताके expression बहुत lengthy, complexion नहीं लगे, ठीक है, अच्छा, now assume that, कि अगर output पे logic plus 12 आता है, तो V0 क्या होगा, अगर output, I mean V0 पे अगर plus 12 है, L plus का मतलब नहीं 12, तो हमारे पास positive terminal का voltage क्या होगा, L plus, यानि जो 12V into R1 divided by R1 plus R2, इस पूरी की जगा, R1 upon R1 plus R2 की जगा, तो मैंने बीटा लग दिया और L plus लग दिया, यानि कि अगर output पर plus 12 आ रहे होंगे, तो जो V positive terminal का voltage है, ये, उसके उपर बीटा L plus voltage अपिए रहा होगा, अगर output पर minus 12 आ रहे है, L negative का मतलब बेसिकली minus 12 ह तो इसका मतलब है, V0 पे क्या रहा होगा, तारे, VDR के expression तो सेम रहेगी, V0 पर अगर minus 12 आएका, तो VDR के expression तो सेम रहेगी, V0 into R1 divided by R1 plus R2, तो expression वही रही, V0 अगर basically L minus पे आ रहे है, यानि minus 12 into R1 divided by R1 plus R2, तो बीटा L negative हमारे पास expression आ जागी, कुछ छोटे-छोटे से हम ल लन्दी expressions हैं, उसको बीटा L plus और बीटा L minus की form में convert कर लिए है, जब इसकी working होगी, तो क्या होगा, देखें, जब positive voltage यहाँ पर आएगा, तो इसका मतलब यह है, कि यहाँ पर, चुंके यह दोनो resistances बराबर हैं, roughly roughly 6 volt अपियर हो जाएगा, कैसे अपियर होगा, विलकुल ब 10 kilo ohm, divided by 10 kilo plus 10 kilo, यह value बीटा L plus आपकी तक्रीबन 6 volt के बराबर आजेगी, जो मैंने यहाँ लिख दिये, अच्छा, इसका मतलब है, प्लस 12 देने पर, यहाँ पर तक्रीबन 6 volt आ रहे हैं, जब यह 6 volt आएंगे, तो जब इस voltage की मदद की वजह से, यहाँ पर कोई positive voltage आ रहे है तो यह voltage भी तो कुछ ना कुछ इस V0 के voltage से effect होना चाहिए, इस terminal पर तो सिर्फ resistances थी, इसी वजह से यहाँ जो भी voltage आया, quickly, यहाँ पर abruptly, यहाँ पर 6 volt generate हो गया, लेकिन इस voltage की वजह से, यहाँ पर जो voltage होगा, वो abruptly generate नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर एक capacitor लगा है, और हमे एक capacitor जो है, वो higher इस L plus की जो भी value है, 12 volt इसकी value है, इस capacitor का voltage 12 volt की जाने जाता हुआ नजर आ रहा होगा, rising capacitor voltage नजर आएगा, ठीक है, वो voltage कितना rise कर सकेगा, वो क्या capacitor का voltage 12 volt को achieve कर सकेगा, नहीं कर सकेगा, क्योंकि जैसे ही यह capacitor का voltage, initially जितनी भी value बेता, मैं भी इसका जिकर नहीं कर रही हूँ, जब वो increase करता हुआ, जैसे ही 6 volt तक पहुंचेगा, यह तोनों voltages हो जाएंगे बराबर, और अगर यह जर्रा बराबर भी increase करता है, यह 6.1 volt हो जाता है, just for example, तो क्या होगा, कि negative terminal का voltage बढ़ जाएगा, positive terminal का voltage कम हो जाएगा, comparator वाला option आजाएगा, और इसके नतीजे में negative का voltage बढ़ने के, terminal का voltage बढ़ने के नतीजे में, output आपका अब switch कर जाएगा, minus 12 volt की जाने, जैसे ही यह minus 12 हुआ, abruptly यह चीज़ भी minus 6 volt हो जाएगी, जो कुछ अभी तक मैंने explain किया, उसकी पहले waveform को हम लोग देखते हैं, हो क्या पर 6 volt था, ठीक है, और मैंने क्या कहा, मैंने का जब यहाँ 6 volt है, तो यह जो capacitor है, यह मुझे 6 volt तक जाता हुआ, नजर आ रहा होगा, और in fact यह 6 volt पर पहुंच का रुख जाएगा, लेकिन जाने की कोशिश यह कहां कर रहा था, यह 12 volt तक जाने कोशिश कर रहा था, तो अब तक जा पहुंचा, यह सिर्फ बीटा L प्लस जो के बेसिकली 6 volt था, यह सिर्फ वहाँ तक पहुंच सका, उस से जादा यह नहीं पहुंच सका, ठीक है, जैसे ही यह 6 volt तक आया, अगला step इसने 6.1 volt का लिया, क्या हुआ, कि नेगिटिफ टर्मिल का वोल्टिच बढ़ गया, यह माइनस 12 volt हो गया, तो जैसे ही कैपेसिटर प्लस 6 volt पर पहुंच के जरा सा आगे हुआ होगा, आउटपुट जो हमाइनस 12 पर तो मुझे यह नदर आ रहे हैं कि आउटपुट माइनस 12 पर स्विच कर गया, जब आउटपुट माइनस 12 पर स्विच करता है, एबरपली य यहां से डिस्चार्ज होना शुरू करेगा और जाना कहां चाहरा है, यह जाना चाहरा है, माइनस 12 volt तक माइनस 12 का रेप wczeस पर गया था, बिल्कुल इसी तरह ये अब माइनस 12 वोल्ट पर जाना चाहतो रहा है लेकिन ये 6 वोल्ट से कम होता जाएगा होता जाएगा माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5 जैसे ही ये माइनस 6 वोल्ट पर पहुंचेगा और ये दोनों हो जाएंगे बराबर और जैसे ही एक second के लिए minus 6.1 होगा तो क्या होगा यहाँ minus 6.1 यहाँ minus 6 इसका voltage बढ़ गया आपको यह पता होना चाहिए कि minus 6 volt minus 6.1 volt से जाधा है तो जैसे ही minus 6 volt यहाँ पर है यहाँ minus 6.1 पहुंचेगा यह voltage जाधा हो जाएगा positive terminal का फिर से output switch कर जाएगा plus 12 volt को तो देखें जैसे ही capacitor decrease होकर यहाँ पर पहुंचा यह जाना तो चाहरा था 2 minus 12 नहीं जा सका जैसे ही यह beta L negative यानि के minus 6 volt की value पर पहुंचा output switch करके plus 12 पर चला गया दोबारा और फिर से वही cycle चलेगी कि जैसे ही plus 12 आया है यह फिर से 6 volt हो गया यह 6 volt हो गया तो capacitor फिर 6 volt 12 plus 12 volt तक जाने की कोशिश करेगा और 6 volt तक ही जा पाएगा जादा नहीं जा पाएगा and then the same cycle will repeat अब हमें करना क्या है हमें करना यह है के we are considering that this is time 0 this is time t1 this is time t2 मैं 0 से लेके t1 तक देखूंगी कि capacitor की क्या इस terminal की क्या voltage की value है फिर मैं t1 से t2 तक देखूंगी कि इस terminal की क्या voltage की value है और फिर हम derivation करेंगे basically ताके find कर सकें t1 और t2 की values क्या क्या है जिससे मैं इस waveform की frequency निकाल सकोंगी कि कितनी waveform की frequency होगी जो output पे generate हो रही होगी ठीक है तो add time अब मैंने क्या किया time 0 से time t1 तक मैं लेके चलती हूं ठीक है यह generalized formula है a stable या monostable multivibrator के लिए यह transient response का formula है आपने electrical engineering के course में पढ़ा होगा कि किसी भी node पे जो voltage निकालते हैं तो हम कहते है time infinity minus time infinity पर उसकी क्या voltage की value होगी time 0 पर उसकी क्या value होगी e की power minus t over rc तो चूंके मैं negative terminal की बात कर रही हूं और मैं time 0 से start कर रही हूं ठीक है अगर आप देखें तो negative terminal vc capacitor का voltage या negative terminal का voltage basically यह waveform है ना capacitor का voltage ठीक है तो time infinity पर यानि 0 से लेके 0 से लेके t1 तक के अंदर की मैं सिर्फ बात कर रही हूं तो 0 से लेके t1 पर यह किस value को अप्रोच करना चाह रहा था यह चाह तो रहा था कि यह अप्रोच करे l plus 12 volt को कर नहीं सका रुख गया जाके बीटे l plus पर time t1 पर लेकिन यह चाह यह रहा था कि मैं t1 time के ऊपर l plus पर पहुँच जाओं से शुरू हुआ था यह बात हमें initially तो नोन नहीं थी लेकिन मुझे यहां आगे की waveforms को study करके पता चल चुका है कि यह यह तो plus 6 पे जाता है यह तो यह minus 6 पे जाता है तो मुझे यह बात पता है कि time 0 के उपर भी जार यह वाला point basically इस point के ही बरावर है तो मुझे बात clear पता time T1 पर यह value क्या है तो time T1 के उपर मैं T की जगा मैंने लिख दिया T1 बागी सब कुछ as it is लिखा वा है और T1 के उपर V negative capacitor इसकी value है क्या T1 के उपर इसकी value beta L plus के बरावर है वो यह रही ठीक है यह value क्या थी यह value वो थी कि time 0 की उपर इसकी value कितनी है बीटा L negative initially इसने इस value से शुरू किया था और time T1 इस वक के किस value पर पहुँचा है बीटा L plus वो यह है अब अगले step में मैंने क्या किया है इस L plus को दूसरी side पे ले गई हूँ तो यह minus में आ गया है और यह जो कुछ भी minus L plus minus beta L negative बचा था था ना यह इसकी denominator मे ले गई हूँ E की power minus T1 over RC next step में कर लेते हैं यह कि इसको एक दफ़ा यह जो minus sign है यह उपर multiply करती हूँ उससे क्या होगा L plus का term पहले आ जाएगा बीटा L plus की term बाद में चली जाएगी यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं L plus की term पहले आ गई बीटा L plus की term बाद में चली गई minus T1 over RC बाकि से सेम है LN ले ले दोनों साइट पे तो यह minus T1 upon RC सब कुछ जो है यह जारे LN E की power से खतम हो गया minus T1 है RC को मैंने दूसरे साइट पे multiply कर दिया है LN के अंदर यह पूरा bracket उपर वाला as it is है लेकिन मैंने क्या कर दिया हूँ है I have taken this L plus term as common तो यहाँ पे 1 minus beta बजग गया है बा stepness minus को यहाँ ले आई हूँ और करने यह वाले हों कि इस minus को इस LN की वज़े से इस bracket की उपर ले जाओंगी मैंने यही किया हूँ है कि RC LN पूरा bracket as it is वैसे ही लिखा वा है यह जो minus यहाँ था मैंने इस minus को यहाँ पर ले गई हूँ इस minus की वज़े से basically inverse sign की वज़े से यह वाली टर्म उपर और उपर वाली टर्म नीचे आजएगी तो मैंने टर्म को भी reverse करती है यह रहा यह नीचे वाली चीज उपर आगई उपर वाली चीज नीचे आगई उपर वाली चीज में से मैंने L प्लस को common ले लिया तो 1 minus beta L minus upon L अब हम लोग जो है वो continue करते हैं अपन L प्लस बन जाएगा, denominator में से हम लोगों ने L प्लस पहले ही common लिया वा था तो यह उपर वाला numerator, denominator, denominator दोनों factors cancel हो जाएगे, 1 minus beta L negative upon L plus और 1 minus beta बचेगा, अच्छा मजीद हमें यह पता है कि L plus और L minus इन दोनों का magnitude सेम है, sign में difference है, तो basically L plus minus of L negative के बराबर है, तो अब मैं करन में देखें कि यहाँ minus और L negative यह दोनों चीज़े मौजूद है, इन दोनों को replace करके मैंने क्या कि अगले step में L plus लिख दिया, तो यह sign भी धार है, plus पे convert हो गई, L plus से L plus cancel out हो गया, उपर बच गया, 1 plus beta, नीचे था 1 minus beta, यह हमारे पास time T1 की expression आ रही है, T1 basically वो time है, जितने duration के अंदर हमारे output के ऊपर V naught max, यानी plus 12 के करीब या high voltage की value आ रही है, ठीक है, यह time, वो time भी है, जिस time पे capacitor चार्ज हो रहा है, क्योंकि अगर मैं इस वाली waveform को देखूँ, तो मुझे नदर आ रहा है कि जितनी देर तक output पे plus 12 आ रहा है, वो basically capacitor का charging time है, तो मैं कह सकती हूँ कि T1 time ना सिर्फ वो time है, जिसमें capacitor चार्ज हो रहा है, बलकि यह वो time भी है, जिसके अंदर जो है, वो output पे हमारे पास high voltage मिल रहा है, अब हम आते हैं time T1 से T2 की तरफ के इस duration में क्या हो रहा है, अभी भी जब मैं voltage निकालने वाली हूँ, वो basically negative terminal का ही निकालूंगी voltage और उ T0E की पावर मानस T over RC, अब हम time T1 से T2 की duration में देखते हैं कि time infinity के उपर वो value किस value को पहुचना चाह रहा था, और किस initial value से start हो रही है value, ठीक है, हम लोग इस वाले graph के उपर वापस आते हैं, time T1 के अंदर, this is time T1, this is time T2, यह यहां लिखा हुए, यह time T1 है, यह time T2 है, ठीक T1 से start होते वक्त, जो हमारा graph है, यह जो हमारा capacitor का voltage है, वो approach किस voltage को करना चाह रहा है, वो चाहते हो रहा था कि वो minus 12 तक पहुचता है, यानि L negative की value तक, लेकिन वो आके रुक कहां रहा है, बीटा L negative की value पे, और उसकी starting value क्या है, क्योंकि आप यह देखें कि time T1 जो है, T1 से लेकि T2 तक क्या time का T0 है, यानि कि अगर मैं इस duration को देखूँ, तो इस duration के लिए time 0 time पे, या initial value है, वो basically T1 की value है, तो initially यह T1 किस पे मौझूद है, time 0 पे किस value पे मौझूद है, बीटा L प्लस पे मौझूद है, यही values हम basically अपने expression में put करेंगे, कि time infinity पे, यह L negative पे जाना चाह रहा था, जो कि जा नहीं पाएगा, और initially किस value पे मौझूद है, यह beta L प्लस पे मौझूद है, बाकि E की power minus T over RC और V negative ऐसी लिखाव है, ताइम T2 पे क्या होगा, time T2 पे इस T की जगह जो है, वो T2 आ जाएगा, और मैंने बताए था time T2 पे पहुँच किस value पे रहा है, यह पहुच एक्चुली रहा है, beta L, yes, time T2 पर यह पहुचेगा किस पे, यह beta L negative क्यों पर पहुचेगा, यह मैंने यहां लिखा हुआ है, कि time T2 पे यह किस value पाके रुख गया, beta L negative पाके रुख गया, यही चीज मैंने basically यहां पे लिखी है, आचा, मैंने इसके बीच वाले steps नहीं कियें, यह बिल्कुल बेसिकली इसी तरह के steps होंगे, similar steps होंगे basically, और जब आप solve करके देखेंगे, तो आप देखेंगे, T2 भी बिल्कुल same expression आ रही होगी, जैसे के T1 के expression आ रही है, ठीक है, तो अगर मैं T1 और T2 को अगर add करूं, तो तरह और से देखें क्या है, RCLN 1 plus beta upon 1 minus beta, RCLN 1 plus beta upon 1 minus beta, तो जो total T आएगा, वो किसके पराबर हो जाएगा, 2 RCLN over 1 plus beta upon 1 minus beta, यह नि दोनों का sum हो जाएगा simply, ठीक है, तो आपने करना किया है, अगले step में T1 और T2 को sum करके total T निकालना है, और उसका जब आप inverse लिंगे तो आपको पता चल जाएगा, कि हमारे आपको मैं readings दिखा देती हूँ, कि हमारे पास कैसा output आ रहे है, उस output के लिहाज से अब आपने observed value और calculated values देखनी है, कि जो capacitor है, उसकी observed value के आएगी, मैंना तो basically इस वक्राफ देखा है, मैंना उससे सारी values देखनी है, you can also verify, ठीक है, calculated value में हम लोग capacitor के जो peak to peak voltage है, वो हम लोग क्या expect करें, देखें, capacitor के across जो voltage आएगा, वो तकरीवन plus 6 और minus 6 आएगा, इस वज़े से plus 6, minus 6 आ रहे हैं, कि अगर हम लोग यहां assume कर रहे हैं, कि यह 12 volt आ रहे है, अच्छा एक बात और मैं बता दू, कि हम लोगों ने इस op-amp को supply दी है, plus 12 volt, minus 12 volt, तो saturation voltage जो op-amp का है, जो plus 12 यह minus 12 output पे appear हो रहे है, this is actually the saturation voltage of the op-amp, आपको अब यह थोड़ा सा idea होना चाहिए, what is the saturation voltage, तो यह voltage हम लोग exactly 12 consider कर रहे है, हो सकता है, कि exactly 12 output पर ना आ रहा हो, तो हम लोग reading में expect कर सकते हैं, कि output पे plus 12, minus 12 के वज़े है, plus 11.5, minus 11.5, इस तरहा की value आ रहे हो, हो सकता है, exact 12 ना रहा हो, ठीक है, अच्छा, इस 12 की मुनास्बत से यहां पर तो 6 volt आ रहा है, ठीक है, यहां पर exactly 6 volt ना आए, ठीक है, क्यों ना आए, क्योंकि यह 6 volt के करीब जैसे ही पहुंचता है, यह minus 6 volt के करीब जैसे ही यह terminal पहुंचता है, तो switching हो जाती है, तो roughly हम expect कर रहे हैं, कि यह terminal हो सकता है, exact plus 6 minus 6 पर ना हो, लेकिन बिल्कुल इसके करीब होगा, तो on this basis मैं कह सकती हूं, कि यह जो मेरे पास capacitor का terminal voltage है, वो plus 6 और minus 6 के दर्मियान vary कर रहा है, तो उसकी peak to peak voltage की value तकरीबन 12 volt आ रही होगी, output पर हमें पता है, output यह तो plus 12 आता है, यह तो minus 12 आता है, उसकी peak to peak voltage की value कितनी आ गई, 24 volt आ गई, frequency मैंने नहीं calculate की है, आपको भी मैंने T1 और T2 का formula दिया है, आपने T1, T2 calculate करना, उसको sum करना है, उससे total T निकालना है, one upon F करेंगे, frequency आ जाएगी, V0 की maximum value हमें पता है, plus 12 minimum value minus 12 है, capacitor का charging time T1 है, capacitor का discharging time T2 है, भी मैंने जिकर किया है कि यह किस तरह से T1, T2 के बराबर है, यह तो वो values हैं जो आप calculate करके लिखेंगे, यह वो हैं जो मैंने भी आपको waveform शो नहीं की है अभी तक, अब आप जो है वो, जब हम experiment करेंगे तो उसके